तो अगर हम देखेंगे यह आपर तो यह क्या किवन है let's see तो अगर हम देखेंगे summation में कह देगा मेरे पास में summation है r is equal to 0 to n अब see ncr को मैं कहा लिख सकता हूँ हमारे पास में एक formula हता है ncr is equal to n by r into n minus 1c r minus 1 same concept को use करते भी से मैं लिखता हूँ n upon क्या देखेंगे मेरे पास में n minus r फिर हैगा क्या n minus 1c n minus r minus 1 फिर हैगा sin of r pi by n r pi by n अब यहाँ पर इच्छा हमारे पास में multiplication में n minus r भी है यहाँ पर n minus r भी है तो n minus r से n minus r कैस्ट लोट हो जाएगा हमारे पास में terms क्या जाएगी अब यहाँ से terms आएगे मेरे पास में summation n constant है उसे बाहर ले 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 ता हूँ में value होजाएगी n minus 1c n minus r minus 1 और फिर है sin of r pi by n r pi by n और r की value कहां से कहां था है हमारे पास में r is equal to 0 to n ओके अगर हम एक important बात दिखेंगे यहाँ पर तो r is equal to n के लिए तो हमारे टाम यह 0 हो जाएगी क्योंकि n minus n हो जाएगा तो obviously मैं summation n minus 1 तक ही लिखूँगा ठीक है अब यह क्या हो जाएगा मेरे पास में n into summation अब यह r is equal to 0 to n minus 1 है अब n minus 1 c n minus r minus 1 हो क्या लिखता हूँ n minus r की form में तो जाएगा n minus 1 c r हो जाएगा मेरे पास में और जाएगा sin of r pi by n तो indirectly यह जो summation है यह हमारे पास में क्या लिखा हुआ है जैसे अगर मैं कोई complex number e r is power iota r pi by n लो तो यह क्या जाएगा मेरे पास में यह जाएगा equal to cos of r pi by n plus iota sin r pi by n के equal तो indirectly जो हमारी value है यह क्या जाएगी c यह लिखा हुआ है imaginary part of what e r is power iota r pi by n लिखा हुआ है तो यह पूरे summation का हर term का जो मैं लोगा तो उसके साथ में imaginary part जाएगा तो जाएगा हमारे पास में imaginary part of summation r is equal to 0 to n-1 जाएगा n-1cr into sin of r pi by n sorry sin किया क्या लिख दूँगा मैं हापे e r is power iota r pi by n e r is power iota r pi by n ओके यह आगई हमारे पास में value now अब देखेंगे हम क्या करेंगे description में तो n तो simple आगया अब यह हमारे पास में क्या लिखा हुआ है यह लिखा हुआ है n-1c0 से लिखरके e r is power iota r pi by n तो indirectly लिखा हुआ है imaginary part of क्या हुआ हो क्या 1 plus e r is power iota pi by n यह क्या लिखा हुआ है e r is power iota pi by n की power whole r लिखा हुआ है simple हो जागा e r is power iota pi by n की power क्या जाएगी यहापे हमारे पास में r तो यह जागा total expansion की इसका n-1 का अब इससे simplify कैसे करेंगे let's see देखते है तो जागा n into imaginary part of इसको अगर मैं simplify करूँ तो जागा 1 plus cos of pi by n plus iota sin of pi by n हो जाएगा और इसके उपर whole power क्या जाएगे है हमार पास में n-1 तो अब क्या करूँ इसको अगर मैं half angle में break कर दो तो यह क्या जाएगा 2 cos square pi by 2n-1 तो जाएगा imaginary part of जाएगा 2 cos square pi by 2n और फिर जाएगा plus में n common ले लेते हैं अब 2 cos pi by 2n और इसके उपर whole power हमारे पास में n-1 तो क्या जाएगा 2 risht power n तो common आजएगा 2 risht power n-1 बहार common आगया अब अब अच्छा क्या होगा cos of pi by 2n भी common आजएगा cos of pi by 2n यह भी किते times power n-1 times यह भी common आगया power n-1 times अब जाएगा यहाँ पे cos pi by 2n प्रस iota sin pi by 2n तो लिखवाए e risht power iota pi by 2n और उसकी whole power क्या है हमारे पास में n-1 और इसका भी imaginary part तो यहाँ पर जाएगा क्या हमारे पास में imaginary part लिख भी जेते हैं यहाँ पर imaginary part ठीक है तो imaginary part क्या हो जाएगा हमारे पास में यह पूलिटा में हो जाएगी n-1 pi by 2n अंगल में तो जाएगा sin of n-1 pi by 2n तो जाएगा n into 2 raise to power n-1 तो जाएगा cos of pi by 2n raise to power n-1 और इस raise to power iota pi by 2n क्या हो जाएगा हमारे पास में तो जाएगा sin of n-1 minus 1 क्या जाएगा into pi by 2n तो अगर मैं इस n को यह डिवाइड कर दूँँ हां तो जाएगा option C